जब बैक टू बैक शूटिंग कर रहे हो आप तो बीच में ब्रेक तो बनता है, उसमें बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन जब आप कोई ऐसा वीडियो देख रहे हो जो आपको बहुत अच्छा लगता हो, उसके बीच में ब्रेक नहीं बनता।
अभी डाउनलोड करें TAK ऐप, DekhBinaBreak.
Kashmir घाटी में अमन बहाली से बौखलाया पाकिस्तान, जहां LoC पर बेवजह गोलीबारी कर रहा है, वहीं आतंकवादी कारोबार को ठप करने की कोशिश कर रहे हैं। सेब के कारोबार पर आतंक का साया है। वजह यह कि शोपियां में दो और ट्रक ड्राइवरों को आतंकियों ने मार डाला और 3 ट्रकों को आग के हवाले कर दिया। सेबों की बिखरी हुई पेटियां आतंकी हमले की तस्दीक कर रही हैं। सेब के कारोबार में हो रहे हमले के बाद सेना ने शोपियां में अपने कैंप के पास ट्रकों की लोडिंग का बंदोबस्त किया। आज तक की टीम ने यहीं से हालात का जायजा लिया।
हम इस वक्त शोपियां के बलपुरा इलाके में हैं और यहाँ पे इस जगह पे कई सारी ट्रक्स जो हैं वो जमा हो गई हैं। ये लोग अंदर के गांव के इलाकों से भाग के यहाँ जमा हो गए हैं। यहाँ पे थोड़ा सा सुरक्षित महसूस करते हैं और साफ इनका कहना है कि यहाँ डर का माहौल है, खासकर जब से ट्रक ड्राइवर्स के ऊपर हमले होने लगे हैं। मैं आपको बता दूँ 4 मौतें हुई हैं इन हमलों में पिछले कुछ हफ्तों में।
ताज़ा हमले के बाद 150 से ज्यादा ट्रक खाली ही घाटी से वापस लौट गए। वहीं दूर दूर से आए ट्रक ड्राइवरों को अपनी जान का डर सता रहा है।
जिंदगियां जा रही है, गाड़ियां जलाई जा रही है फालतू। हम तो इधर माल लेके आते हैं, माल लेके जाते हैं, हमारा क्या है, हम तो भाई दो पेट के वास्ते आते हैं।
तो अभी जो यहाँ पे वो हमले हुए हैं उससे डर लग रहा है?
बहुत डर लग रहा है।
वापस जा रहे हैं अब?
अब वापस जा रहे हैं। हमारे साथ का गाड़ी सब खाली चला गया, खाली चला गया।
सारे खाली चला गया।
उधर कठुआ के हीरानगर सेक्टर में पाकिस्तान ने एक बार फिर कायराना हरकत की। उसने रिहायशी इलाकों को निशाना बनाते हुए भारी गोलाबारी की। इस गोलाबारी में दो दो भैंसों की जान चली गई। पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। वहीं बीएसएफ के जवान पाकिस्तान की ओर से की जा रही फायरिंग का जोरदार जवाब दे रहे हैं।